हेलो दोस्तों, आज हम लोग बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कॉमर्स जिन लोगों का सब्जेक्ट है उनका माइनर पेपर में बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन था, मेजर पेपर था फाइनेंशियल अकाउंटिंग और माइनर पेपर था बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का मॉडल सेट 1 हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, उसका वीडियो यूट्यूब पे आपको दिख जाएगा COMMERCE WORLD HAZARIBAG के यूट्यूब चैनल पे। और दूसरा सेट आज हम लोग जारी कर रहे हैं। ये दो सेट का क्वेश्चन अगर आप कर लेते हैं तो आपके लिए एग्जाम में बहुत हेल्पफुल होने वाला है और आपकी परीक्षा बहुत अच्छी जाएगी। इससे बाहर का question long answer type question में तो नहीं पूछ सकता है, क्योंकि शॉर्ट में कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसका कोई गारंटी नहीं कर सकता। लेकिन एक मॉडल पेपर है, इससे दो फायदे आपको मिलेंगे। पहला फायदा का आपको जानकारी मिलेगा कि क्वेश्चन का पैटर्न किस तरह का होगा। अगर इस मॉडल पेपर को अच्छे से आप देखते हैं तो पहला ये बेनिफिट मिलेगा कि क्वेश्चन पूछने का पैटर्न पता चलेगा कि इसमें क्वेश्चन कैसे पूछेगा, कितना शॉर्ट पूछेगा, कितना लॉन्ग पूछेगा, किस तरह से पैटर्न है, कितने नंबर का एग्जाम होगा। तो ये 75 नंबर का एग्जाम होगा। अब आप सेमेस्टर 1 में क्या है कि कुछ एग्जाम 50 नंबर का है, कुछ 75 नंबर का है, तो आपको पता होना चाहिए कि किस में 50 देना है, किस में 75 देना है। अगर नहीं पता चलेगा तो आप खिचड़ी मिला दोगे और किसी में 75 नंबर का लिख के आ जाओगे और किसी में 50 का लिख के आ जाओगे। तो समझदारी बहुत ज़रूरी है और आपको पता होना चाहिए कि किस में कैसे लिखना है। बहुत सारे बच्चों को यही नहीं पता है कि कौन सब्जेक्ट में कैसे लिखना है। इंस्ट्रक्शन फॉलो करना और समझना बहुत ज़रूरी है। तो ये हम लोगों के पास सेट दिया हुआ है और यह मॉडल सेट 2 है जो हमारे यहाँ टेस्ट होता है, उसका क्वेश्चन है और ये आपके सामने लेकर आ रहे हैं। तो पहले हम आपको पूरा का पूरा 75 नंबर का पैटर्न बता दें, वो पिछले क्लास में भी बताए थे और इसमें भी बता दे रहे हैं। एग्ज़ाम का पैटर्न जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, तो पहले पैटर्न जानिए। आप लोगों का जो एग्ज़ाम होगा वो 75 नंबर का होगा। 75 नंबर दो पार्ट में रहेगा। पार्ट ए में आपसे शॉर्ट क्वेश्चन 3 क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्वेश्चन 1 जो पूछा जाएगा उसमें 5 क्वेश्चन होंगे। क्वेश्चन नंबर 1 में 5 क्वेश्चन होंगे ABCD करके। 5 क्वेश्चन, तो एक क्वेश्चन 1 नंबर का होगा, तो 5 नंबर का एक हो गया। क्वेश्चन नंबर 2 जो है वो 5 नंबर का होगा और क्वेश्चन नंबर 3 जो है वो 5 नंबर का होगा, तो कितना हो गया 15 नंबर। कहीं कोई दिक्कत है? और पार्ट बी जो हम लोग बात कर रहे हैं, पार्ट बी की जो हम बात कर रहे हैं, तो पार्ट बी में आपको क्वेश्चन आस्क, कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा इसमें से 7 और आंसर करना होगा कितना पार्ट बी में, तो 3 आंसर करना होगा। एक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा? 4 आंसर करना होगा। आंसर कितना करना होगा? 4। आंसर 4 करना होगा और एक क्वेश्चन 15 नंबर का होगा, तो 15 इंटू 4 कितना हो गया 60। तो 60 नंबर ये और 15 नंबर ये, कितना हो गया 75 नंबर। तो ये है आपका। तो ध्यान दीजिएगा इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं है, कब पार्ट ए कंपलसरी है सबके लिए।
पार्ट ए सबके लिए कंपलसरी है, देना ही पड़ेगा आपको सारा का सारा क्वेश्चन का जवाब। तो पार्ट ए में जितने क्वेश्चन आएंगे कंपलसरी होगा। पार्ट बी में आपको 7 में से किसी 4 का जवाब देना है, 3 का जवाब छोड़ देना है। तो अब हम आपको यहाँ जो हम क्वेश्चन पूछे में इस मॉडल पेपर में जो आपको सेट 2 में मिलेगा, तो लॉन्ग में हम 7 क्वेश्चन पूछे तो हम सातों का आंसर कर दिए, लेकिन आपको क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछेगा कितना आंसर करना है, 4। मेरा सातों का आंसर करने का पर्पस ये था कि सातों का आंसर आपके पास पहुंच जाए, इसमें से कोई भी 4 पूछ सकता है ना। तो मेरा पर्पस था कि हम सबका आंसर आपके सामने दे दें, इसलिए हमने सारा आंसर कर दिया है। लेकिन आप एग्जाम में कितने क्वेश्चन का आंसर करेंगे, 4 क्वेश्चन का ही आंसर करेंगे पार्ट बी में, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में। इस बात का ध्यान रखेंगे एग्जाम पैटर्न पर। और ये एग्जाम पैटर्न दो चीज़ पर लागू होता है। पहला फाइनेंशियल मतलब मेजर और माइनर, कोई भी बच्चा देख रहा है आर्ट्स साइंस कॉमर्स का बच्चा, तो जो मेजर पेपर है, जो भी आपका मेजर पेपर है और जो माइनर पेपर है, उसमें एग्जाम का क्वेश्चन पूछने का पैटर्न यही रहेगा। मेजर और माइनर में एग्जाम में क्वेश्चन पूछने का पैटर्न यही रहेगा। वो मेजर और माइनर दोनों में 75 नंबर का एग्जाम होगा और 25 नंबर का इंटरनल एग्जाम होगा। इसका इंटरनल हुआ होगा, इसका इंटरनल एग्जाम 25 नंबर और इसका इंटरनल एग्जाम क्या होगा, 25 नंबर। ये सब दोनों का इंटरनल एग्जाम होगा, बाकी का इंटरनल एग्जाम नहीं होता। सिर्फ मेजर और माइनर का इंटरनल होगा, बाकी का किसी का इंटरनल एग्जाम नहीं होगा। तो ये 25 नंबर और 75 नंबर 100-100 नंबर का क्वेश्चन है, यानी major paper 100 number plus minor paper 100 number, तो 200 नंबर का आपको मेजर और माइनर पढ़ना है, जो कि यहाँ पे है। 200 नंबर का मेजर और माइनर आप लोगों को पढ़ना है। अब चलते हैं हम लोग क्या इसमें क्वेश्चन पूछा हुआ है पार्ट ए के अंदर। तो चलते हैं पार्ट ए के अंदर कौन सा क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये तो समझ में आ जाना चाहिए। तो पार्ट ए के अंदर क्वेश्चन नंबर 1, 3 क्वेश्चन होता है ना, तो क्वेश्चन नंबर 1 जो हम लोगों को पूछा हुआ है उसमें से पहला क्वेश्चन पूछा है सहकारी समिति क्या है, कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या है। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी किस लिए बनता है? कोऑपरेटिव सोसाइटी अपने सदस्यों की भलाई के लिए बनाया हुआ संस्थान है। एक ऐसा सोसाइटी है जो अपने सदस्यों की भलाई के लिए बनाया जाता है। तो लिखा है इसका अभिप्राय लोगों के उस ऐच्छिक संघ से, ऐच्छिक मतलब अपनी इच्छा से जुड़ते हैं लोग, जो सदस्यों की भलाई के लिए खोले जाते हैं। बोलता है कि it refers to that voluntary association of person who join together with the motive of welfare of the member. अपने मेंबर के वेलफेयर के लिए मोटिव के उद्देश्य से ये लोग एक साथ जुड़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन पूछ रहा है साझेदारी संलेख क्या है, पार्टनरशिप डीड क्या है। तो पार्टनरशिप डीड का बहुत अच्छे से जानते हैं कि पार्टनरशिप जो बिजनेस है उसको चलाने के लिए सभी साझेदारों के बीच में लिखित और मौखिक एक अनुबंध बनाया जाता है, और उसी अनुबंध को अगर वो लिखित रूप में बने या मौखिक रूप में बने, वैसे मौखिक नहीं ज़्यादा नहीं बनता है, लिखित रूप में अगर बनता है तो उसी को पार्टनरशिप डीड कहते हैं। पार्टनरशिप डीड में पार्टनरशिप से रिलेटेड सारे टर्म्स एंड कंडीशन लिखे होते हैं, सारी शर्तें लिखी होती है जो साझेदारी से संबंधित होती है। और पार्टनरशिप डीड को ही हम लोग आर्टिकल ऑफ पार्टनरशिप के नाम से जानते हैं, आर्टिकल ऑफ पार्टनरशिप के नाम से जानते हैं। कहीं कोई दिक्कत है?
आगे लिखा है कि पार्षद सीमा नियम क्या है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन क्या है। तो पार्षद सीमा नियम याद रखिएगा, कंपनी का एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है पार्षद सीमा नियम। कंपनी का सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है पार्षद सीमा नियम। बोलता है इसका अभिप्राय कंपनी के उस आधारभूत प्रलेख से है जिसमें उन सभी शर्तों का उल्लेख होता है जिसके आधार पर कंपनी का समामिलन मतलब रजिस्ट्रेशन होता है। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन किसी कंपनी का सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होता है और इसी डॉक्यूमेंट्स के आधार पर कंपनी का रजिस्ट्रेशन होता है। और इसमें क्या क्या बातें लिखी होती है, तो नेम क्लाउज लिखा होता है जिसमें कंपनी का नाम लिखना पड़ता है, रजिस्टर्ड ऑफिस क्लाउज जिसमें आपको जहाँ पे रजिस्टर्ड ऑफिस उस स्टेट का नाम लिखना पड़ता है, राज्य का नाम, उद्देश्य क्या है कंपनी का वो लिखना पड़ता है, लायबिलिटी क्लाउज लिखना पड़ता है, दायित्व क्या है, कैपिटल क्लाउज में कैपिटल लिखना पड़ता है और संघ क्लाउज में आपको एसोसिएशन और सब्सक्रिप्शन क्लाउज जो है वो लिखना पड़ता है। इन सब बातों को हम लोगों को लिखना पड़ता है मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में। और ये किस लिए बनता है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन किस लिए बनता है, ये कंपनी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, इसके बिना कंपनी का रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता। तो रजिस्ट्रेशन से पहले 6 बात तो तय करना पड़ेगा ना आपको, कंपनी का नाम सोचोगे ना रजिस्ट्रेशन से पहले, तो ये रजिस्ट्रेशन से पहले ये सारा प्रोसेस चलता है। आगे लिखा है कोऑर्डिनेशन, समन्वय क्या है। तो भाई समन्वय एक ऐसी प्रक्रिया है, कोऑर्डिनेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिस कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है मिलके काम करना। कोऑर्डिनेशन का मतलब क्या होता है, मिल के काम करना। तो जब सारे लोग आपस में मिलके काम करते हैं, किसी एक उद्देश्य की प्राप्ति के लिए काम करते हैं, तो ऐसे काम को हम बोलते हैं समन्वय। कोऑर्डिनेशन को प्रबंध का सार कहा जाता है। बोलता है coordination is the essence of management. अगर मैनेजमेंट का सार समरी में अगर मैनेजमेंट को बताया जाए तो इसका मतलब क्या हुआ, कोऑर्डिनेशन। समन्वय प्रबंध का क्या है, सार है। और मिलजुल के काम करने को ही हम लोग क्या बोलते हैं, समन्वय, कोऑर्डिनेशन। जब तक हम मिल के काम नहीं करेंगे हमारा जो लक्ष्य है, हमारा जो उद्देश्य है वो प्राप्त नहीं हो पाएगा। अधिकार क्या है भाई, तो अधिकार पावर होता है जी। अगर किसी को कोई काम दिए हैं तो उस काम को करने का पावर उसे देना होगा, और पावर देने को ही हम लोग क्या बोलते हैं, अथॉरिटी। अधिकार वो एक शक्ति है जो आप दूसरे से काम करवा सकते हैं। तो अधिकार से आशय किसी व्यक्ति को प्राप्त उस वैधानिक शक्ति से है, एक कानूनी शक्ति मिला हुआ अधिकार के रूप में, जिसके आधार पर वह अब दूसरों से क्या कराता है, कार्य कराता है। यानी किसी कोई व्यक्ति के पास अगर कोई हम अधिकार दी, कोई पावर दिए हुए, कोई शक्ति दिए हुए, जिसके आधार पर, उस शक्ति के आधार पर वो दूसरों से काम कराता है, तो उस काम को हम क्या कहते हैं, अधिकार कहते हैं। ठीक है। अब बताइए, एक आम आदमी है लेकिन उसको बना दिया डीसी, तो डिस्ट्रिक्ट जब कलेक्टर अगर बन गया, डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर बन गया, तो उसको पावर मिला है, तो पावर मिला तो उसके आधार पर पूरा जिला का संचालन कर सकता है कि नहीं कर सकता? तो अधिकार मिला तभी ना। कल वो हट जाएगा, तब कल उसे सस्पेंड कर दिया जाए, डीसी के पद से हटा दिया जाए, तो क्या पावर है फिर? वो अपने जूनियर को कुछ भी बोलेगा, कोई सुनने को तैयार नहीं होता है। तो आदमी का इज्जत नहीं कर रहा है, उसके पावर का इज्जत कर रहा है। तो अधिकार जो आपके पास रहेगा उसके आधार पर आप दूसरे से क्या कराओगे, काम कराओगे। ये है देखिए 1 1 नंबर वाला 5 क्वेश्चन कंप्लीट। अब देखिए दूसरा लिखा है क्वेश्चन नंबर 2 पार्ट ए का, अधिकार अंतरण क्या है और यह उत्तरदायित्व से कैसे भिन्न है। अधिकार अंतरण, ध्यान दीजिएगा, अधिकार अंतरण क्या होता है? इसको बोलते हैं डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी और या ट्रांसफर ऑफ अथॉरिटी जो लिखा हुआ है। अधिकार अंतरण एक ऐसी प्रक्रिया है जहां पे एक व्यक्ति अपने अधिकारों को अपने जूनियर को देता है। अगर कोई अधिकारी उच्च अधिकारी अपना कुछ पावर अपने जूनियर को ट्रांसफ़र कर देता है तो इसी ट्रांसफ़र ऑफ पावर को हम क्या कहते हैं? अधिकार अंतरण, जो क्या लिखा है ट्रांसफ़र ऑफ अथॉरिटी। ऐसा क्यों किया जाता है? कोई व्यक्ति अपना अधिकार नीचे वाले को क्यों देता है? तो भाई ऊपर वाला जो अधिकारी है ये अपना वर्कलोड कम करने के लिए क्या करेगा? इसके पास बहुत काम है, तो वर्कलोड को कम करने के लिए अपना कुछ काम अपने जूनियर को देगा कि नहीं देगा? तो सिर्फ काम देंगे या उस काम को पूरा करने का अधिकार भी देंगे? वो पूरा करवाने के, मान लो हम अपना जूनियर को दे दिए कि तुम प्रोडक्शन का काम देखो, तुम मेरे प्रोडक्शन का काम पूरा देखो, तो अगर हम प्रोडक्शन का काम देखने का दिए हैं तो हम ये भी अधिकार देंगे ना कि अगर कोई गलत करेगा तो धुन देना। तुम्हारे पास ये भी पावर है कि अगर कोई तुम्हारा बात नहीं मारे सस्पेंड कर देना उसको। तो याद रखिएगा कि पावर ट्रांसफ़र करने का मतलब होता है कि हम अपने जो सीनियर का जो वर्कलोड होता है उसको कम करने के ख्याल से हम क्या करते हैं, अपने जूनियर्स को कुछ पावर ट्रांसफ़र कर देते हैं। इसी प्रक्रिया को क्या कहते हैं? अधिकार अंतरण। अधिकार अंतरण कहाँ से होता है? ऊपर से नीचे, टॉप टू लोअर। और बोल रहा है कि यह उत्तरदायित्व से कैसे भिन्न है, तो देख लीजिए हम यहाँ अधिकार, उत्तरदायित्व और जवाबदेही तीनों अंतर समझा दे रहे। अधिकार वो पावर है जिसके जरिए आप दूसरे से काम कराते हैं, और अगर कुछ गलती हुआ, गड़बड़ी हुआ, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो बंधन है जिसके अंदर रह के आपको काम करना है। एसपी बना दिए इसका मतलब कुछ भी नहीं करना है आपको। एसपी बना दिए, कुछ पावर दे दिए तो कुछ भी कर दीजिएगा। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो बैरियर है, बंधन है जिसके अंदर आपको रह के काम करना है, क्योंकि अगर कुछ गड़बड़ हुआ तो आप रिस्पॉन्सिबल है। और जवाबदेही ऊपर वाले की होती है, टॉप लेवल का होता है, फाइनल वाला का। जैसे अभी अगर हजारी में कुछ हो जाता है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी सीधा एसपी का होता है। पुलिस प्रशासन का हेड कौन है? एसपी। लेकिन जवाबदेही सीएम का है, चीफ मिनिस्टर का। नहीं देखिएगा कुछ अगर दंगा फसाद हो जाता है तो सीधा बोलता है मुख्यमंत्री इस्तीफा दो। अरे भाई दंगा फसाद हुआ है हजारीबाग में तो उसका एसपी नहीं जाएगा जी, गलती एसपी का है कि मुख्यमंत्री का है? लेकिन जनता तो मानती है कि मुख्यमंत्री का, कि आपने ऐसे आदमी को क्यों चुना, जवाबदेही तो आपकी। देखते हैं भारत में कुछ होता है सीधा प्रधानमंत्री की इस्तीफा मांग लेता है कि प्रधानमंत्री बोलने बोली इस मुद्दे पर, इसका मतलब है कि क्यों सुनना चाहता है प्रधानमंत्री मुझसे, या तो उनका मुंह से बात सुनना अच्छा लगता है विपक्ष को कि प्रधानमंत्री बोलेंगे तो अच्छा लगेगा सुनने में, नहीं, वो सुनना चाहता है कि प्रधानमंत्री की अकाउंटेबिलिटी है, जवाबदेही है। क्यों नहीं बोलेंगे प्रधानमंत्री, उनके जवाबदेही बनती, उन्होंने ऐसे आदमी को क्यों चुना जो ऐसा किया। बात समझ गए? तो तीनों अंतर समझते जाए। पहला लिखा अर्थ, तो बोलता है अधिकार किसी व्यक्ति की निर्णय को, किसी व्यक्ति के निर्णय को और उसे लागू कर, निर्णय लेने और उसे लागू करने की शक्तियों को संबोधित करता है।
यानी अधिकार एक ऐसा पावर है जिसके जरिए कोई व्यक्ति किसी काम से संबंधित निर्णय लेना और उसको लागू करने की शक्ति से संबंधित जो है काम क्या कहलाता है? अधिकार। उत्तरदायित्व किसी सौंपे गए कार्य को निष्पादित करने का दायित्व है, यानी कोई भी काम अगर सौंपा गया उसको पूरा करने का जो काम है उसको हम लोग बोलते हैं उत्तरदायित्व। और जवाबदेही का अर्थ होता है अंतिम परिणाम, मतलब फाइनली लास्ट में जो किसी काम से रिलेटेड बात करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? जवाबदेही। क्या बोलते हैं? जवाबदेही। भारार्पण, डेलीगेशन क्या होता है? भारार्पण मतलब तो ट्रांसफर, भारार्पण मतलब तो ऊपर से नीचे ट्रांसफर करना। बोलता है अधिकारों का भारार्पण किया जा सकता है, यानी अधिकार ऊपर से नीचे ट्रांसफर किए जा सकते हैं। उत्तरदायित्व का भारार्पण नहीं किया जाता, यानी कोई अपना ड्यूटी ट्रांसफर कर सकता है नहीं, अधिकार दे सकते हैं लेकिन ट्रांसफर, बोलता है कि ऊपर से नीचे अथॉरिटी ट्रांसफर हो सकता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसफर नहीं होता है और ये भी ट्रांसफर नहीं होता। अब लिखा है ओरिजिन, अधिकार कहाँ से? तो अधिकार भैया औपचारिक पद से आता है, जो पद है ना, पोस्ट है ना, उससे आता है। आप मैनेजर हैं तो मैनेजर का अधिकार आपके पास है, आप कंपनी में चार्टर्ड अकाउंटेंट है तो सीए का अधिकार आपके पास है, आप डायरेक्टर हैं तो डायरेक्टर का पावर है। तो जो पद है ना वहां से, आदमी वही है। एक आदमी सबसे पहले चपरासी बना किसी कंपनी में, तो उसके पास अधिकार क्या मिला? चपरासी का। थोड़ा प्रमोशन मिला, बन गया सुपरवाइजर, तो अधिकार क्या हो गया? सुपरवाइजर का। थोड़ा और पोस्ट बढ़ा, ठीक है, बन गया प्रोडक्शन मैनेजर, तो पावर किसका हो गया? प्रोडक्शन मैनेजर का। थोड़ा और ऊपर बढ़ा और डायरेक्टर बन गया। तो यही आदमी है, आदमी एक है, लेकिन अधिकार इसका धीरे धीरे क्या हो रहा है? बढ़ रहा है। तो अधिकार आदमी से बढ़ता है या पद से बढ़ता है? तो पद से बढ़ता है, आदमी से बढ़ता है। तुम्हारा अभी कोई अधिकार नहीं, तुम अभी उठ के बैठ जाओगे सीधा किसी थाना का प्रभारी बन जाओगे तो तुम्हारा चेहरा से पावर नहीं मिला है, पावर मिला है पद से। कल के थाना प्रभारी से हटा दिए जाओगे और पुलिस बना दिया जाओगे तो उतने अधिकार रहेगा डंडा ढूंढने का। तो आपका पद आपका अधिकार क्रिएट करता है। आज भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी हमेशा मोदी जी रहेंगे, तो प्रधानमंत्री होने का पावर जो उनके पास है, कितना गाड़ी चलता है, लाव लश्कर चलता है, सब मोदी जी के यहाँ कारण नहीं चलता, वो किसके कारण चलता है? प्रधानमंत्री के कारण। कल होकर राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनेंगे तो राहुल गांधी के पीछे चलेगा। समझ आया? उत्तरदायित्व का भारार्पण नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसफर नहीं किया जा सकता। उसका भारार्पण जो होता है वो अधिकारों से उत्पन्न होता है, यानी अगर अधिकार मिला तो उत्तरदायित्व मिलेगा ही मिलेगा। और बोलता है जवाबदेही उत्तरदायित्व से ही उत्पन्न होता है। पहले ठीक से समझना, अधिकार किससे उत्पन्न होता है? पद से। उत्तरदायित्व किससे उत्पन्न होता है? अधिकार से। और जवाबदेही किससे उत्पन्न होता है? उत्तरदायित्व से। फिर से रिपीट कर रहे हैं, अधिकार उत्पन्न होता है पद से, पद से अधिकार, अधिकार से जवाबदेही, और जवाबदेही से, सॉरी, अधिकार से उत्तरदायित्व और उत्तरदायित्व से जवाबदेही। यही याद रखना आपको। प्रवाह फ्लो कैसे करता है अभी तो बता चुके हैं। अधिकार पावर ऊपर से नीचे जाता है, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, ये नीचे से ऊपर, ये क्या होता है? नीचे से ऊपर, और ये भी जाता है नीचे से ऊपर। कहीं कोई दिक्कत है?
ये हो गया क्वेश्चन नंबर 2 खत्म। और 3 हम लोग चलते हैं। 3 क्वेश्चन में क्या देखिए, बोलता है नेतृत्व से आप क्या समझते हो और एक अच्छे नेता के कौन कौन गुण होने चाहिए। लीडरशिप एक कला है, एक आर्ट है कि आप अपने सामने वाले को कैसे लीड करते हो। तो लीडरशिप एक कला है कि आप अपने सामने वाले को कैसे लीड करते हो, कैसे नेतृत्व करते हो। तो नेतृत्व एक कला है, लीडरशिप एक कला, और ये कला लोगों को सीखना पड़ता है, उसके लिए लोग पढ़ते हैं। और कुछ लोगों के अंदर ये जन्मजात होता है। ये गुण क्या होता है, कुछ लोगों के अंदर जन्मजात होता है। तो लीडरशिप एक आर्ट है, एक कला है, ये सीखना पड़ता है कि कैसे आप लोगों से काम करवाते हैं, किस तरह से आप लोगों से काम करवाते हैं। तो लोगों से काम कराने की कला क्या है, लीडरशिप है। आगे लिखा है लीडरशिप का डेफिनेशन, बोलता है नेतृत्व व्यक्तियों को पारस्परिक उद्देश्यों के लिए स्वैच्छिक प्रयत्न करने हेतु प्रभावित करने की योग्यता है। लीडरशिप एक ऐसा एबिलिटी है कि आप अपने जूनियर को कैसे मोटिवेट कर लेते हैं, कैसे प्रभावित कर लेते हैं। एक अच्छा नेता वो होता है जिसका जूनियर उससे प्रभावित होता है, जिसका जूनियर उससे प्रभावित होता है। और प्रभावित होता है तो क्या करता है, कोई भी व्यक्ति किसी के लीडरशिप से प्रभावित होता है तो क्या करता है, उसको फॉलो करता है। इंस्टाग्राम में फॉलो करने बोलता है ना जी। आज बताओ क्रिकेट में सबसे बढ़िया जो क्रिकेटर है उसको लोग क्या करता है ना, बोलता है कि हम इसके प्रशंसक हैं, फॉलोवर्स हैं, हम इसको फॉलो करते हैं, बहुत अच्छा है, हम फैन हैं इसके। तो जो फैन है ना ये, तो फैन इसलिए है क्योंकि आप उसके लीडरशिप से प्रभावित है, उसके एक्टिविटी से प्रभावित है। जब कोई व्यक्ति प्रभावित होता है तो उसका फैन, तो बताओ जिसका फैन फॉलोइंग ज़्यादा रहता है उसको अच्छा लीडर माना जाता है, और जिसका फैन फॉलोइंग खराब रहता है उसको अच्छा लीडर नहीं माना जाता। तुम बहुत बढ़िया हो लेकिन फैन फॉलोइंग नहीं है तो तुम अच्छे नहीं हो। जैसे हार्दिक पांड्या के साथ अभी हो रहा है बेचारे के साथ, आया नहीं, रोहित शर्मा का फैन फॉलोइंग ज़्यादा है तो भाई हार्दिक पांड्या को तो झेलना ही है। और ये सबके साथ होता है, जिसका फैन फॉलोइंग ज़्यादा है उसको अगर अचानक बैठा दोगे तो भैया दुनिया तबाह कर देगा लोग, क्योंकि फैंस मानने वाले नहीं हैं, उसके प्रशंसक है वो, उसको भगवान की तरह मान रहे हैं और इसके फॉलोवर्स हैं, वो इसके एक्टिविटी को फॉलो करता है। तो जो नेता होता है ना, लीडर होता है, वो जो काम करता है उसको बाकी लोग क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। इसलिए नेता आप तभी बड़े अच्छे हैं जब आपके फॉलोवर्स ज़्यादा होंगे। कैसे मोदी जी को ग्लोबल लीडर मान लिया गया, कैसे मान लिया, कौन बोल दिया ग्लोबल लीडर, अपने तमगा दे दिए। कैसे पता चला मोदी जी ग्लोबल लीडर है? विश्व में सबसे ज़्यादा, मतलब अमेरिका के राष्ट्रपति से भी ज़्यादा पावर मोदी जी के पास है और ज़्यादा फेमस मोदी जी है। कैसे मान लिया गया? क्योंकि मोदी जी के फॉलोवर्स ज़्यादा हैं। इंस्टाग्राम देख लीजिए, फेसबुक देख लीजिए, सब जगह पे सबसे ज़्यादा फॉलोवर्स हैं उनके। लीडर में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा फॉलोवर्स जो है किसके हैं, मोदी के हैं। और जब सबसे ज़्यादा फॉलोवर हैं इसका मतलब सबसे ज़्यादा चाहने वाले लोग हैं, कोई दुश्मन तो फॉलो नहीं करता है। तो ये माना जाता है जब सबसे ज़्यादा लोग इनको चाह रहे हैं इसका मतलब ये ज़्यादा फेमस है। समझ में आया? विराट कोहली जैसे क्रिकेट में कैसे होता है, क्रिकेट में सबसे फेमस, सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स किसके पास है, विराट कोहली के पास। तो बोला जाता है कि ये बहुत ज़बरदस्त क्रिकेटर है, हाँ या नहीं, ये चीज़ समझिएगा। तो फॉलोअर्स सबसे इंपॉर्टेंट है आपके। अब यह लिखा है कि एक अच्छे नेता में लीडरशिप क्वालिटी जो होता है उसमें क्या क्या फीचर्स होना चाहिए, एक अच्छे नेता के क्या क्या गुण होने चाहिए। तो चलिए गुण के बारे में बात कर लेते हैं। एक अच्छा नेता क्या होना चाहिए?
पहला देखो, अन्य व्यक्तियों द्वारा क्या होना चाहिए, यानी आप अच्छे नेता हैं तो आपको दूसरा व्यक्ति फॉलो करेगा, आपके फॉलोवर ज़्यादा होंगे, आप चाहने वाले ज़्यादा हो गए तो अच्छे नेता हो गए। एक अच्छा एक्टर कौन होता है? जिसका फॉलोवर ज़्यादा होता है। पागल की तरह लोग फॉलोवर्स है उसका, कुछ भी करने के लिए लोग तैयार है, तो माना जाता है कि ये एक्टर बहुत अच्छा है। तो एक अच्छा नेता वो होता है जिसका फॉलोवर ज़्यादा होता है। नेता का स्वयं क्रियाशील होना, एक अच्छा नेता वो होता है जो खुद एक्टिव रहता है। समझ गए, आपको एक्टिव रहना होगा। आप सोचिएगा पार्टी में सब काम करें हम छोड़ दें, हम आराम से एसी में बैठे रहे, नहीं, आए नेता को सबसे पहले आना चाहिए। और परिस्थितियों का ध्यान रखना, एक अच्छा नेता वो होता है जो हर परिस्थिति को ध्यान रखता है। एक अच्छा नेता होता है जिसको स्वयं अपने गुणों और दोषों की जानकारी होती है, उसको पता होता है कि मेरा क्या क्वालिटी है, क्या अच्छाई है और क्या खराबी है। एक अच्छा बिजनेस लीडर, हम बिजनेस लीडर की बात कर रहे हैं, सब पॉलिटिकल लीडर मत समझ लेना। एक अच्छा बिजनेस लीडर वो होता है जिसको पता है कि मेरा मेरिट क्या है और जिसको पता है मेरा डिमेरिट क्या है, उसको अपने मेरिट और डिमेरिट के बारे में जानकारी होती है। एक अच्छा लीडर वो होता है जो इंटरेस्ट, यूनिटी इंटरेस्ट की बात करता है, मतलब सबके फायदे की बात करता है, सिंगल फायदे की नहीं। एक अच्छा नेता वो होता है जो बोलता है श्रेष्ठ आचरण रखता है, एक यूनिक जो है कंडक्ट रखता है, एक ऐसा आचरण रखता है जिसको दूसरे लोग फॉलो करना चाहते हैं। नहीं, कभी आप बिजनेस लीडर में मिले रतन टाटा से, अब 10 मिनट बैठिएगा तो लगेगा क्या एनर्जेटिक आदमी है, मतलब आपको एकदम दीवाना बना देगा अपना। आप अगर अच्छे लीडर मतलब बिजनेसमैन हो और आप वैसे वैसे लोगों से मिल रहे हो तो उनका आचरण देख के लगेगा क्या यार ये लोग का सोच देखो कितना सोच तगड़ा है, तो आप उनको फॉलो करोगे। तो ऐसा आपको आचरण रखना चाहिए, ऐसा बिहेवियर रखना चाहिए कि वो एग्जाम्पल हो। क्या लिखा है? एग्जाम्पलरी होना चाहिए, एग्जाम्पल देना चाहिए, लोग देखो इससे सीखो। ये है बिजनेस मॉडल। और यथार्थवादी, यानी जो भी व्यू होना चाहिए रियलिस्टिक भी होना चाहिए, यथार्थवादी होना चाहिए, हर चीज़ को पॉजिटिव सोचना चाहिए, नेगेटिव तो बिल्कुल भी नहीं। और बोलता है कि लीडरशिप एक डायनेमिक प्रोसेस है, समय के साथ नेता को हमेशा क्या होना चाहिए, बदलते रहना चाहिए। और जो अपने आप को चेंज नहीं करेगा वो बाहर हो जाएगा। आज पॉलिटिक्स में आप देख लीजिएगा, जो अपने आप को चेंज नहीं कर पाए वो आउट हो गया, और जो डायनेमिक है, जो समय के साथ बदलता चला जा रहा है, वो आज टिक रहा है। और नेतृत्व अनुसरण बोलता है अनुसरणकर्ताओं का आचरण भी प्रतिबंधित करता है, यानी कि लीडरशिप ये भी बताता है, एक लीडरशिप ये भी बताता है कि जो उसके फॉलोअर्स हैं वो कैसे हैं, आया नहीं। मतलब एक बात बताऊं कि जो देश में अच्छे अच्छे लोग हैं उनको फॉलो कर रहा है, जैसे मान लीजिए मुकेश अंबानी को लोग बहुत फॉलो कर रहा है, बहुत ज़्यादा फॉलोवर्स है, इसका मतलब है कि हमारे देश के लोग और भारत के लोग फॉलो कर रहे हैं, इसका मतलब हमारे देश के बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे युवा हैं जिनका सपना मुकेश अंबानी जैसा बनना है, लेकिन फॉलो करता है सनी लियोनी को, तो बनेगा कहाँ? बात समझ में आ रहा है? फॉलो करता है किसी और को तो बनेगा क्या? तो इसी से पता चलता है कि ऐसे लोगों का भी तो सबसे बड़े यूट्यूब चैनल कौन है, खाली गाली देता है, है नहीं? खाली गाली दे के बना है। क्या नाम है? कैरी मिनाटी, सबसे बड़ा यूट्यूब चैनल है देश का, और खाली आलतू फालतू गाली देता है, और इसको सबसे ज़्यादा फॉलो करता है देश में लोग। तो बनेंगे कैसे? आप तो रतन टाटा को फॉलो ही नहीं कर रहे, आप हमारे देश के जो बिजनेस टाइकून हैं उनको फॉलो ही नहीं कर रहे, आज का जो युवा बिजनेसमैन है उनको फॉलो नहीं कर रहे आप। जो फ़ोन पे बना के लाया उसको कोई फॉलो नहीं करता, बहुत कम फॉलोवर है उसको ध्यान देता है। जो इतने सारे एप्लीकेशन बना के, मान लीजिए अगर हम देखें ओला बना के लाया, ऊबर बना के लाया, ये सब जो एप्लीकेशन बना के ला रहा है, इस तरह का जो कॉन्सेप्ट लेकर आ रहा है उसको फॉलो ही नहीं कर रहा लोग, फॉलो कर रहा है इसको, यूट्यूबर को। और क्या देखता है? ब्लॉग देखता है, किसी के घर का कहानी बड़ा अच्छा लगता है। गांव में जैसे इसको नहीं बोलते हैं, इसको क्या क्या बोलते थे, चापलूसी करना नहीं बोलते इसको, कुछ और बोलते थे, जो दूसरे के घर के बारे में ज़्यादा इंटरेस्ट से सुनता था, कि उसके घर बर्तन भी आवाज़ किया तो अपना घर का काम रोक देगा, रुको, कान लगा के सुनता रहता था क्या हो रहा है। वही चीज़ को डिजिटल कर दिया गया, और क्या है, वही हाँ चुगलखोर उसको बोलते हैं। तो ऐसे लोगों को ही मतलब यूट्यूब पे या बाकी जगह पे क्या किया, ब्लॉग का नाम दे दिया कि हम जो काम करेंगे सो तुमको दिखाएंगे। देखो अब घर में खाना बना रहे, देखो अभी हम खाना बना रहे हैं, बता रहे, उसमें बच्चा समय दे रहा है, तो आप बनोगे तो वही ना। तो जिसको जैसा फॉलो करता है वैसे ही, तो फॉलोवर्स नेता से पता चल जाएगा, नेता जैसा होगा। अब फॉलोवर्स अगर ऐसे लोगों को फॉलो करा, समझ जाओ लीडर यही है आने वाले समय में। बात समझ गए? जिस दिन इस देश में पढ़े लिखे लोगों को फॉलो करने लगे, अच्छे बिजनेस टाइकून को फॉलो करने लगे, जो मेरे विदेश में, आप बताइए मुकेश अंबानी के बारे में बताइए कि क्या इतना आसानी से बिजनेस फैल रहा होगा? मतलब क्या है, चुटकी में बस काम किया, मतलब ऊपर वाला कुछ स्पेशल डाल के भेजा क्या इस आदमी के अंदर कि तू जो करेगा सक्सेस हो जाएगा। चाहे रिलायंस जियो खोलो, चाहे रिलायंस फ्रेश खोलो, चाहे रिलायंस ट्रेंड्स खोलो, ये तो हाल फिलहाल में खोला हुआ धंधा है। हम पहले के धंधे पर नहीं जाते, वो हम नहीं थे उस समय, हम लोग के सामने खोल के इतना बड़ा मार्केट बना दिया, तो इतना आसान होगा क्या? हम इसको फॉलो क्यों नहीं करेंगे, हम इसके सिस्टम को क्यों नहीं देखेंगे? तो एज ए बिजनेसमैन हमको इसको फॉलो करना चाहिए। तो फॉलोवर से पता चलता है, नेता का जो फॉलोवर होता है इससे पता चलता है कि ये लोग क्या करना चाहता है। सभी क्षेत्रों में नेतृत्व की आवश्यकता होती है। Leadership is required in all sector. Her sector में लीडरशिप चाहिए, खाली बिजनेस में नहीं, एजुकेशन सेक्टर में लीडर चाहिए, बिजनेस सेक्टर में लीडर चाहिए, पॉलिटिकल सेक्टर में लीडर चाहिए, हर सेक्टर में लीडर मतलब टॉप आदमी चाहिए जो उस फील्ड का मास्टर हो। जैसे बिजनेस में देखो, चाय सब बेचता था, MBA चाय वाला लीडर बना कि नहीं? आप कितने चाय वाले को जानते थे? कितना चाय वाला को आप जानते थे? एको को नहीं जानते थे, बस ठेला पर किसी दिन पीते थे तो जानते थे रमेश भैया हैं वो चाय पिलाते हैं। लेकिन एक आज चाय वाला बन गया कि नहीं? आप कितना पान वाला को जानते हैं? दो चार गुमटी में कभी खाए होंगे ज़िंदगी में तो याद होगा सुनील भैया एक पान खिलाते हैं। आज बना कि नहीं बना बनारसी पान वाला?
ये सब क्या है, यही सब कॉन्सेप्ट आपको समझना है। कोई दिक्कत है? तो ये बात यहाँ लिखा है कि सभी क्षेत्रों में लीडर चाहिए, एक लीडर खाली बिजनेस में नहीं चाहिए। आगे क्या है, द्विपक्षीय संबंध। जो लीडर होता है ना वो अपने जूनियर, अपनी फॉलोवर के साथ भी रिलेशन रखता है। इसलिए देखिएगा जो लीडर होते हैं वो कुछ ऐसी बातों को फॉलोवर्स के साथ शेयर करते जाते हैं जो उनका पर्सनल भी रहता है। वो चाहते हैं कि फॉलोवर्स से, जैसे देखिएगा कुछ बड़े बड़े, मान लो विराट कोहली का देखिए, तो विराट कोहली एक मैसेज करके पूछा इंस्टा पे कि क्या ये काम हमें करना चाहिए, आप लोग हमें सलाह दें। तो फॉलोअर सलाह देता है कि नहीं? जैसे बोल दिया कि हमको क्या रिटायरमेंट ले लेना चाहिए, अरे क्वेश्चन पूछ के और छोड़ दिया। अब बोला कि आप लोग नीचे सलाह दो, अब लोग सलाह दिया, उसको रिव्यू कर रहा है, सब लिख रहा है no sir no sir no sir no sir. तो समझ गया कि ज़्यादातर लोग चाहते हैं कि हम अभी रिटायरमेंट ना लें। बात समझ में आया कि नहीं? तो कभी नेता क्या करता है, अपने नीचे वाले से पूछता है, कोई चीज़ जानकारी लेना चाहता है। जैसे अरविंद केजरीवाल जब सत्ता में पहली बार हटे थे, 29 दिन में सरकार हटा दिए थे, फिर जनता से पूछे कि क्या हमें ये काम करना चाहिए, हमें अकेले लड़ना चाहिए, कांग्रेस का सपोर्ट नहीं लेना चाहिए। जनता बोली अकेले लड़िए, हम जिता देंगे, जिता दी जनता। तो आप क्या है, एक अच्छे नेता हैं तो आप जूनियर से भी बात कीजिए। और बात कैसे करेंगे, तो बोलता है बायलेटरल टू वे कम्युनिकेशन रखिए, उनसे भी पूछिए। बात समझ गए? और जो लोग ये काम करता है उसको फ़ायदा होता है। साथ ही साथ रिस्पॉन्स दीजिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी आप रखिए कि अगर कोई गलती हो गई तो हमारी है। और क्या है, दूसरों को प्रभावित करने की योग्यता नेता में होना ही चाहिए कि आप दूसरे को प्रभावित कर दिए, यानी 5 मिनट आपसे मिल जाना, आपका दीवाना हो जाए, ऐसा नेतृत्व क्वालिटी आपके अंदर होना चाहिए, ऐसा लीडरशिप क्वालिटी अपने अंदर होना चाहिए। जो व्यक्ति से आप मिलते हैं और उसके दीवाने हो जाते हैं तो समझ जाओ उसका लीडरशिप क्वालिटी है जो आपको अट्रैक्ट कर लिया। उसके बाद से उसके बिहेवियर से कि कोई किसी को पसंद करता है इसलिए कि उसका बिहेवियर बहुत ज़बरदस्त है, कोई पसंद करता है कि उसका मतलब जो बॉडी स्ट्रक्चर है ना, जो प्रेजेंस वो अच्छा है, कोई पसंद करता है इसका प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत अच्छा है, कोई पसंद करता है कि इसका इनोवेटिव आइडिया ज़बरदस्त रहता है। कुछ ना कुछ गुण तो सबके अंदर है, सब व्यक्ति के अंदर सारा गुण नहीं है लेकिन कुछ गुण तो है। और बोलता है कि नेतृत्व जो है, लीडरशिप और बॉसिज्म, उसमें अंतर होता है। बॉस मत बनिए, बॉस बनिएगा तो बर्बाद हो जाएगा। आपको क्या बनना चाहिए, लीडर। आप बॉस मत बनिए, हम बॉस हैं, बॉस समझते हो ना, थोड़ा सा घमंड आता है कि हम बॉस है, करता है कि नहीं करता है। लीडर बनिए। लीडर वो होता है जो सबसे पहले करने के लिए आगे हो जाता है, उसके बाद बाकी लोग तो खुद कर लेगा। बॉस बनिएगा, जैसे आज तक, आज हमारे यहाँ सरकारी व्यवस्था में क्या है, बॉसिज्म है, इसलिए नहीं काम होता है। जिस दिन लीडरशिप आ गया काम हो जाएगा। बताइए जी, अगर साफ सफाई का मामला स्वच्छ भारत मिशन है, अगर यहाँ के डीसी जो है रोज़ सुबह सुबह 1 घंटा श्रमदान करते हैं, 1 घंटा सफाई करते हैं शहर का, क्या लगता है? और सब अधिकारी को बोलते हैं कि आप लोग भी कीजिए, ज़बरदस्ती नहीं, बॉस वाला काम नहीं। क्या लगता है लोग करेगा कि नहीं करेगा? शहर का लगभग खाली वो लोग अधिकारी नहीं करेगा, आम जनता भी पार्टिसिपेट करने लगेगा। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बोले यार डीसी होकर रोज़ अगर श्रमदान कर रहा है इस शहर को साफ करने के लिए, तो मेरा शहर है ना, हमको भी साफ करना चाहिए। तो बहुत सारे पढ़े लिखे लोग इनके साथ आ जाएंगे और रोज़ सफाई करेंगे, पूरा शहर साफ हो जाएगा।
लेकिन जब बॉस बोलेंगे हम आदेश देते हैं करो सब, तो फिर कोई नहीं करता। बोलता डरते हैं क्या तुमसे, नहीं करेंगे, कूड़ा उठाएंगे। तो सरकारी अधिकारी भी नहीं करता, बोलता नहीं करेंगे, सस्पेंड कीजिएगा, कर दीजिए, क्योंकि आप क्या किए, बॉसिज्म दिखा दिए। तो बॉसिज्म दिखाना है कि लीडरशिप दिखाना है? लीडरशिप दिखाना है, बॉसिज्म नहीं। बॉसिज्म दिखाइएगा तो कोई काम नहीं करेगा। एक अच्छे नेता में क्या क्या गुण होने चाहिए बताइए? तो एक अच्छे नेता में सबसे पहला गुण क्या होता है? एक अच्छे नेता का गुण निर्णायक, निर्णायक करता मतलब डिसीजन मेकर होना चाहिए, तुरंत डिसीजन ले ले। दूसरा रिस्पॉन्सिबिलिटी समझे, अगर हमने कुछ काम किया तो मेरी जिम्मेवारी है। आगे क्या है, उसकी योग्यता और तकनीकी सामर्थ्य होना चाहिए, इंटेलिजेंस होना चाहिए और टेक्निकल कॉम्पिटेंस होना चाहिए नेता में। स्फूर्ति होना चाहिए, फुर्तीला होना चाहिए, और साथ ही साथ क्या है, सहिष्णुता होनी चाहिए, मतलब इंडोरेंस होना चाहिए। सहिष्णु का मतलब तो सहने लायक, बर्दाश्त करने लायक। आत्मविश्वास तो नेता में झलकना चाहिए। तो खैर तुम लोग चुनाव में देखो, पॉलिटिकल लीडर, राजनीतिक नेता में हार रहा है, जमानत जब्त हो जाएगा, फिर भी बोलता है कि हम जीत रहे हैं, 3 लाख वोट से जीतेंगे हम। अब वो जान रहा है नेता कि हम हार जाएंगे, लेकिन फिर भी देखता है नेता में कॉन्फिडेंस देखो। अभी जो कांग्रेस का हार रहा है, लेकिन ये बोलता है कि सीधा कि हम 400 पार कर देंगे, लड़िए रहा है 200 सीट पर, 400 पार कर देगा। पॉसिबल है? पॉसिबल है सरकार बना लेंगे? आप लड़ रहे हैं 200 सीट पर, कांग्रेस लड़ रही है 200 सीट पर, सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, अब बोलती है कि हम सरकार बना लेंगे, संभव ही नहीं है। आप तो पहले हार मान लिए, संभव ही नहीं है। आपको अगर बड़ी पॉलिटिकल पार्टी या बीजेपी को अगर टक्कर देना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा सीट पर लड़ना चाहिए। अकेले लड़िए, शायद हो सकता है लीड आप ले लें, क्योंकि बहुत जगह पे बीजेपी से लोग नाराज है तो वोट आप ही को मारेगा। अब आप दूसरे को दे दे रहे, सीट तो नहीं मारेगा। अब हम छोटे पार्टी को कभी नहीं मारेंगे, क्योंकि छोटी पार्टी कभी देश में सरकार बना ही नहीं सकती, संभव ही नहीं। हम अपना वोट इसको देके क्यों वेस्ट करेंगे? जाके दो को नौटंकी करेगा कि हमको मंत्री बनाओ तो अब हम ये करेंगे। तो बार्गेनिंग करने के लिए हम सरकार नहीं बना रहे, सरकार बना रहे सरकार देश चलाने के लिए, या तो कांग्रेस या बीजेपी, दोनों में से एक को देंगे। तो भैया जो पूरा फुल फ्लेज में लड़ेगा हम उसको देंगे, जो सरकार बनाने के पक्ष में है ही नहीं उसको वोट क्यों देंगे? तो ये चीज़ सेल्फ कॉन्फिडेंस उसमें होना चाहिए। आगे क्या है, उसको अनुभूति होनी चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। साहस तो फिर नेता में जानवे करता है कि पुलिस डंडा ले खड़ा है फिर भी नेता बोलता है आओ चलो आगे चलते हैं, बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है? मार होगा तो होगा, आंसू गैस पानी, ठीक है, डंडा, फिर भी नेता कुर्ता फट गया, मार पड़ गया, फिर भी नेता फिर अगले दिन खड़ा रहता है कि हम यही काम। तो यह साहस भी उसके अंदर होना चाहिए। और संप्रेषण योग्यता, बोलने में माहिर होना चाहिए नेता, उसके सामने कोई बोलने में ना टिक पाए, किसी भी बात को घुमा फिरा के सही जगह पे ला देना। और प्रेरित करने की योग्यता, ये भी योग्यता होनी चाहिए, दूसरों को प्रेरित कर दे, तुरंत मोटिवेट कर देंगे सामने वाले को, ऐसी योग्यता एक नेता में होनी चाहिए। और क्या है, मानसिक योग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मानसिक क्षमता, मेंटल कैपेसिटी, कितना याद रखना पड़ता है भैया।
एक नेता चुनाव जीता कितना चीज़ याद रखता है? पहले जाति समाज याद रखता है कि कौन जाति कितना वोट हमरा मिलेगा, किस जाति के बारे में सही बोलना है, किस जाति के बारे में भड़का के बोल देना है, है ना, हिंदू मुस्लिम करना है, ये सब पता है उसको। आगे क्या है, लोगों के को समझने की शक्ति। एक नेता में अपने जूनियर को समझने की शक्ति, यानी लोगों को तुरंत बात करेगा पकड़ लेगा कि कौन आदमी है, कैसा आदमी है, ये नेता में गुण होना चाहिए। यानी एक अच्छा लीडर जो बिजनेस लीडर होता है उसके अंदर एबिलिटी होनी चाहिए क्या करने की, अंडरस्टैंड करने की, पीपल को, लोगों को समझने की क्षमता होनी चाहिए। और नीचे क्या है, संगठन दक्षता तो होना ही चाहिए। एक अच्छा नेता में ऑर्गेनाइजेशन स्किल होना चाहिए, टीम को कैसे लेके काम करेंगे, संगठन में लोगों को कैसे लेके काम करेंगे, उसकी क्षमता होनी चाहिए। और साथ ही साथ सिखाने की क्षमता होनी चाहिए कि सामने वाले को अपनी बात या अपना कुछ नया एटीट्यूड है उसको सिखाएंगे कैसे। तो ये सारे गुण होना चाहिए एक अच्छे नेता में। और अगले पार्ट सेकेंड लेक्चर में हम लोग जाएंगे पार्ट बी। सेकेंड लेक्चर में हम लोग पार्ट बी देखेंगे।